श्रीमंत, आप में से जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको इस बात की जानकारी है कि हिंदुस्तान जिंक को हम लगातार नीचे के लेवल से कवर कर रहे हैं। तब से लेकर अब तक हिंदुस्तान जिंक ने 50% से भी अधिक का मुनाफा दे दिया है। हमारी खुद की हिंदुस्तान जिंक में होल्डिंग है, इसलिए जब हम नीचे के लेवल पर खरीद रहे थे तब हमने हिंदुस्तान जिंक को केवल कवर किया था, रिकमेंडेशन नहीं दी थी। किंतु महोदय, जितनी भी जानकारी पब्लिक डोमेन में है उसको आपकी सेवा में एनालाइज तो हम लगातार कर रहे हैं। इसी क्रम में दोस्तों, हिंदुस्तान जिंक का शेयर आज 5-6% के उछाल के साथ ट्रेड कर रहा था। तो हमारे दिमाग में सवाल कौन था कि जनाब इसका कारण क्या है। तो हमने हिंदुस्तान जिंक के द्वारा एक्सचेंजेस को दिया नोटिफिकेशन पढ़ा, जिसके अनुसार 7 मई को बोर्ड की मीटिंग होने जा रही है और उसके बाद 15 मई को डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट होगी। मान्यवर, हिंदुस्तान जिंक के डिविडेंड का इंतजार हम कर रहे हैं 15 मार्च से। बीच में जब रिजल्ट आ गए हिंदुस्तान जिंक के तो हमने उम्मीद भी छोड़ दी थी, लेकिन वो विजय पथ मूवी का गाना है ना कि देर लगी आने में तुमको, शुक्र है फिर भी आए तो। इसलिए हम धन्यवाद देते हैं कि हिंदुस्तान जिंक फाइनली डिविडेंड दे रहा है। अब ये डिविडेंड की अपेक्षा के चलते शेयर चढ़ गया है। जनाब अली, हमें इसी चीज से आपत्ति है। देखिए, 15-20 रुपए का अधिकतम डिविडेंड मिलेगा, उसके चक्कर में लोग 20-20 25-25 रुपए चढ़ा के शेयर खरीद रहे हैं। ये लोग 15 मई तक शेयर को और ऊपर ले जाएंगे, फिर ये 3-4% डिविडेंड के चक्कर में वो शेयर खरीदेंगे जो अपने दाम से लगभग 15% ऊपर चढ़ चुका है। इसलिए हुजूर वाला ऊपरी लेवल पर हम खरीदने की रिकमेंडेशन देने से कांपते हैं। अपना काम सस्ते दाम पर माल खरीदने का है। जब अखबारों में खबरें छप जाती हैं तो खरीदने का मन नहीं होता। अब दोस्तों, हिंदुस्तान जिंक की बिल्ली तो बाहर आ गई। आप अपने कान खरगोश की तरह खड़े इसलिए कीजिए क्योंकि वेदांता की तरफ से अनाउंसमेंट अभी आना बाकी है। हिंदुस्तान जिंक अगर डिविडेंड देगा तो वेदांता भी देर सवेर डिविडेंड का ऐलान करेगा ही करेगा। वेदांता की कैश काऊ है हिंदुस्तान जिंक। वेदांता का सबसे बढ़िया एसेट है हिंदुस्तान जिंक। लेकिन आदरणीय, इसे विडंबना ही कहेंगे कि हिंदुस्तान जिंक वेदांता की तुलना में सस्ते दाम पर मिलता है।
जबकि हिंदुस्तान जिंक में सरकारी कंट्रोल है, क्योंकि सरकार की 30% हिस्सेदारी है, इसलिए वेदांता की तुलना में हिंदुस्तान जिंक में निवेश ज्यादा सुरक्षित है। यही दो कारण हैं जिनसे प्रभावित होकर हमने नीचे के दाम पर हिंदुस्तान जिंक बड़ी मात्रा में खरीदा था। श्रीमान, यहाँ आपसे निवेदन है कि अगर आपको हिंदुस्तान जिंक का दाम चढ़ा हुआ लगे तो आप डिविडेंड को मद्देनजर रखते हुए अगर इसे खरीद रहे हैं तो तो हमें आपत्ति रहती है, लेकिन अगर आप बड़ी स्टोरी को मद्देनजर रखें तो आपका नजरिया बदल जाएगा नजर के बदलते ही। मान्यवर, आपको देखना है हिंदुस्तान कॉपर का शेयर, वो बिकता है 124 के प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल पर। उसके सामने हिंदुस्तान जिंक का वैल्यूएशन है 23-24 का प्राइस टू अर्निंग। मतलब यह कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा कि हिंदुस्तान जिंक की तुलना में 5 गुना महंगे दाम पर हिंदुस्तान कॉपर बिकता है। जनाब अली, अब गौर फरमाइए, हिंदुस्तान कॉपर सरकारी नियंत्रण वाली कंपनी है, मोदी साहब उसको बेचेंगे भी नहीं। लेकिन हिंदुस्तान जिंक में तो ओएफएस पेंडिंग है, सरकार को 30% हिस्सेदारी बेचनी है, 50-60 हजार करोड़ की हिस्सेदारी है। तो हुजूर वाला, आपकी खिदमत में हमारा सवाल यह है कि जब कॉपर की खदानें मार्केट में 125 के पीई पर बिक रही हैं, तो मोदी साहिब हिंदुस्तान जिंक की चांदी की खदानें क्यों 20-30 के प्राइस टू अर्निंग पर बेचेंगे? स्वाभाविक है मोदी साहिब को बेहतर वैल्यूएशन चाहिए होगा, तभी वो बेचेंगे, नहीं तो वो चुपचाप लिए बैठे रहेंगे। ये जो वैल्यूएशन डिफरेंशियल है, वैल्यूएशन सस्ता है हिंदुस्तान जिंक का, वो एक प्रमुख कारण है जिसके फलस्वरूप हिंदुस्तान जिंक की री रेटिंग हो सकती है। अब होगी अथवा नहीं, वो रिस्क वाला काम है महोदय। Share Market में किसी चीज की कभी कोई गारंटी होती नहीं है, परंतु हमारा ये जो एनालिसिस है जो कि सॉलिड डेटा पर आधारित है, उसे वीडियो बनाने के पहले ही हमने अपने क्लाइंट्स के साथ साझा कर लिया है। वो नीचे के लेवल से वैसे भी हिंदुस्तान जिंक में निवेशित हैं, इसलिए आपसे निवेदन है कि हमारे डिस्कशन को शिक्षात्मक नजरिए से लीजिए। और रही बात, अगर आपको इसी तरह का एनालिसिस चाहिए वो भी समय से पहले, अरे हजरात, जब अखबारों में खबर चलेंगी कि फलाना ढिमकाना विदेशी फंड हाउस हिंदुस्तान जिंक में हिस्सेदारी खरीद रहा है ऊंचे दाम पर, तब तो भाई साहब हिंदुस्तान जिंक के दाम ऑलरेडी चढ़ चुके होंगे। तब तो फिर वही होगा कि अब पछताएं होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। इसलिए महोदय, अगर समय से पहले प्रीमियम एनालिसिस चाहिए तो थोड़ा सा पैसा भी देना पड़ेगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरी क्लाइंट प्रो इन्वेस्टर मेंबरशिप लेने का कष्ट कीजिएगा श्रीमान।